तो इसको स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने पर हलकी सी वाइब्रेट होती है कार और हैंडल पर कोई भी वाइब्रेशन नहीं है और यह कार सिर्फ 8000 किलो मेटर चलिये तो इसके म्यूजिक सिस्टम को म्यूट करते हैं तो आज हम आपके लिवे विव लेक्या है है 2011 अल्ट होगा इसमें कंपनी फिर्ट 3 एंजी है और यह सिर्फ 8000 किलो मेटर चलिये तो चलिए इसका रिवी श्राट करते पर देश्ट परस्ट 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 पर इसका प्रडक्शन स्टाट वाता 2000 वे और 2014 तक कंटिन्यू रही है इसका प्राइस स्टाट होता था 2.7 लैक से और जाता था 3.8 लैक तक एक एक शोरूम सेफटी के अंदर हमें इसमें मिलता है फ्रेंट इंपक्ट बीम साइड इंपक्ट बीम इंजिन इमोबलाइजर सेंट्रली मांटेट फ्यूल टैंक चाइल्ड सेफटी डॉर लॉक्स और सीट बल्ट अगर आप ओल्टो पेट्रोल का विव्यू देखना चाहते हो तो उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा और वो डिटेल्ड विव्यू है ओल्टो का यह 2011 मोडल आप देख रहे हैं और कार सिर्फ 8000 किलो मेटर चलिए जी हां अपने सई सुना है बिल्कुल कार सिर्फ 8000 किलो मेटर चलिए और कार को 8 साल हो चुके हैं इसका मतलब एक साल में 1000 किलो मेटर चलिए यह कार और कार के अंदर cng भी है company fitted तो अब बात करते हैं 2011 से अब तक कार के अंदर क्या-क्या खराबी आई है तो कार के अंदर अभी तक कोई भी खराबी नहीं आई है क्योंकि कार सिर्फ 8000 किलो मेटर चलिए और कार चलाने में बिल्कुल न से मिलनी स्टार्ट हो जाएगी और काफी इच्छी कंडीशन वाली मिल जाएगी यह वाली कार जो है सिर्फ पैट्रोल पे चली हुई है cng सिर्फ इसमें नाम के लिए लगी हुई है और कुछ ऐसी रिखती है कार फ्रेंट से यह हैं इसकी हेलोजन हेड लैंप और इंडिकेटर सुजुकी का लोगो गिल तो अब इसका बोनेट खोल के दिखाते हैं आपको कि कैसी कंडीशन है इसके इंजन की कुछ ऐसा दिखता है इसका इंजन इसमें हमें मिलता है थ्री सिलेंडर 800 CC FC पैट इंजन जो की जनरेट करता है 46 BHP की पावर और 62 NM का टॉर्क 35 लीटर के फ्यूल टैंक से यह हमें माइलेज देती है 15-20 के बीच में पैट्रोल पे और CNG पे हमें माइलेज देती है 18-25 के बीच में और इंजन आप देख सकते हैं काफी अच्छी कंडीशन में है कोई भी लीकेज वगेदा नहीं है कि यह सकी कंपनी फिटेट CNG किट और यहां से CNG चेक कर सकते हैं आप इसमें CNG बिल्कुल नहीं है क्योंकि यह से पैट्रोल पे चलिए यह CNG का ACM अब आपको इसके इंजन की साउंड सुनाते हैं कि अच्छी कि अच्छी कि कुछ ऐसा दिखता है इसका बंपर इसमें हमें मिलते है 12 इंज के स्टील वील्स आगे डिस्क और पीछे ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे यह है इसके टायर का साइज यह साइड इंडिकेटर मैनुवली एडजस्टेबल ओर वीम मैनुवली एडजस्ट होगा बहार से FM एंटीना रूफ और इस कार को हम ड्राइव गार के बताएंगे कि यह कार चलने में कैसी है बाकी आप कार देख सकते हैं कार में कहीं पर भी रस्ट नहीं लगा है और कुछ ऐसे दिखती है यह पीछे से यह हैं इसकी हेलोजन टेल लैंप मारूती सुजूकी की बेजिंग सुजूकी का लोगो ओल्टो और एलेकसाई की बेजिंग ओल्टो की बेजिंग छुट चुकी है इसमें हमें मिलती है 160 mm की ग्राउंड क्लिरेंस सेवन हंडर्ड फाइव गेजी का कर्वेट है अब इसका बूट खोल के देखते हैं और आपको कंपनी विटेट सेलेंडर दिखाते हैं इसका सी एंजी का इसमें हमें मिलता है 176 लिटर का बूट स्पेस पर इसमें बिल्कुल भी नहीं मिलेगा क्योंकि इसमें सी एंजी लगी हुई है और कुछ ऐसा दिखता है इसका डिक्की का गेट 12 केजी का सलेंडर है और 8 केजी सी एंजी आती है इसके अंदर और सी एंजी का सलेंडर भी बिल्कुल नया पड़ा हुआ है जैसा कि आप सब्सक्राइब देख सकते हैं यह कुछ स्पैसिफिकेशन थे और इस ताहिके से स्टैप नी निकालनी है इसकी यह स्पेयर टायर वह भी नया पड़ा हुआ है और यह सी एंजी की मोटर 12 वाट की कमपनी विटेट सलेंडर में हमें मोटर मिलती है कि आप मादी ब्रेक माहाट किवा वाइड़ अपर दलाइट निशेग मी इन तुह वाइड़ दापने सब्सक्राइब कुछ ऐसा दिखता है इसका पैसेंजर साइड डोर अंदर से खेंडल डोर हैंडल और आमरेस्ट आमरेस्ट काफी छोटी है नाम के लिए ऐसे और यह विंडो हैंडल कुछ ऐसी दिखती है कार अंदर से और आप देख सकते हो यह इसकी कमपनी विटेट फैबरिक अपॉल्स्ट्री है यह हैं इसके कमपनी विटेट सीट कवर्स और हैड्रेस्ट हमें फिक्स में लेंगे यह बूट और कुछ इस तरीके से निकलते हैं इसका स्पेर टायर सीट फोल्ड होने के बाद इस पेर टायर अगाम से निकल जाता है ऐसे सिफ सी एंजी वाली गाड़ी का निकलता है पेट्रोल वाली का नॉर्मली पीछे से निकल जाता है यह हैं पीछे के हेड्रेस्ट फिक्स मिलते हैं हमें और दो मिलेंगे ड्राइवर सीट 510 के हिसाब से एड़जस्ट है और लेक्स पेस हमें काफी कम मिलता है पीछे और हम भी काफी बड़ा मिलता है तीन लोगों को बैठने में थोड़ी प्रोग्लम होगी कुछ ऐसा दिखता है पैसेंजर साइट दोर अंदर से यह ग्राइब हैंडल एक ग्राइब हैंडल हमें इधर मिल जाएगा कि और सीट पॉकेट्स नहीं मिलती है कमपनी जीटकवर्स में कुछ ऐसा दिखता है डैसबॉर्ड और टू स्पोर्क स्टेविंग वील यह सीट बेल्ट और पीछे भी हमें सीट बेल्ट मिल जाती है तो अब इसका ड्राइवर साइड डॉर खोल के देखते हैं कुछ ऐसा देखता है इसका ड्राइवर साइड डॉर अंदर से यह मैनुली एड्जेस्टेबल साइड मिर बहार से एड्जेस्ट होता है विंडो हैंडल यह लोग हैंडल डॉर हैंडल और आम रेस्ट थोड़ा सा स्पेस गेट में हमें बोटल होल्डर नहीं मिलते हैं और कुछ ऐसी दिखती है कार अंदर से कंडिशन आप देख सकते हैं काफी नई कंडिशन है कार की कि यह सीट एड्जेस्ट है कि यहां से खुलेगी इसकी फ्यूल लिट यह पैडल्स और बॉनट ओपनर लाइट और सी एंजी के कंट्रोल्स यह एसी वेंट यहां से डालेगा इसमें पैट्रोल और इधा से डालेगी सी एंजी कुछ ऐसा दिखता है इसका टू स्पोक स्टेविंग वील डैश्बोर्ड यहां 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 इसके एसी वेंट तो अब कार को अन करते हैं है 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 यहां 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 इसके एसी के कंट्रोल्स मैनुवल एसी मिलता है यहां इसका कंपनी फिटेड म्यूजिक सिस्टम आरुति सुजुकी का इसमें हमें उप्शन मिल जाता है एफेम यूएसबी ऑक्स और एश्डी कार्ड का और ब्लुटूथ का उप्शन भी इसके एंदर इसके म्यूजिक सिस्टम में हमें कंपनी से दो स्पीकर्स मिलते हैं जो कि डैश बॉर्ड में लगे हुए आगे और कुछ SES के म्यूजिक सिस्टम की साउंड अगले संदेश अको लगसी आया है बिना चांदी विशाल चांदी की ईस अगलम है चैनल जो है अपने आप चेंज हो गये कर सकते है और और है और कि एलेकसाई वेइन्टम में हमें कोइन होल्डर नहीं मिलता है 100 कोई ऊल्डर यह पर होता है और चार्जिंग सोकेट यहां पर यह दो कप फोल्डर्स और थोड़ा सा स्पेस यह है इसका फाइव स्पीड मैनुल ट्रांस्मिशन यह यह लोग यह हैंड ब्रेक यहां पर हमको थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा पैसेंजर साइड एसी वेंट और गलब बोक्स के अं पैसेंजर साइड डोर अंदर से यह ग्रास एए अлекनल है और फेस्जर साइड में कुछ नहीं मिलेगा है लेडिं राएड ड्राइवर साइड में भी तोस नहीं यह लाइट के कंट्रोल्स और यह हैं CNG के कंट्रोल्स अभी यह कार पेट्रोल पर है और कुछ ऐसा दिखता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लेस्टर इसमें हमें शो करता है वर्निंग लाइट्स यहां पर शो करेगा स्पीड और यह है इसकी M.I.D. इसमें हमें शो करता है फ्यूल है टोटल किलो मीटर से ट्रिप ए और ट्रिप बी और जैसा कि आप देख सकते हैं टोटल आठ हजाद चपन किलो मीटर चलिए एकाइग कर देख देखते हैं तो स्टार्ट करते हैं से स्टार्टिंग पर बिल्कुल हल्की सी वाइबरेट होती है और हैंडल में बिल्कुल हल्की सी वाइबरेशन है कारगे यह नोब में कोई भी वाइबरेशन नहीं है म्यूजिक सिस्टम को म्यूट कर देते हैं और हैंड बेक को डाउन करते हैं पहले अब फर्स्ट केयर डालेंगे और क्लेच प्लेट भी नहीं पड़ी है इसकी हैंडलिंग भी काफी अच्छी है कार की जैसा कि आप देख सकते हैं और गाड़ी का इनिशल पिक भी काफी अच्छा है पेट्रोल पे चल लिए यह सी एंजी है नहीं इसके अंदर स्पीड बेकर्स पर जटके थोड़े ज़्यादा महसूस होते हैं ओल्ट है तो अब्यसली महसूस तो हो नहीं है एक स्पीड बेकर और आगे उस पर भी देखते हैं तो काफी जटके लगते हैं अंदर स्टेविंग वील इसमें हमें पावर स्टेविंग वील मिलता है यह थोड़ा सा ट्रैफिक अब इसको जीरो टू सिक्स्टी बगा के देखते है थोड़ा ट्रैफिक है इसलिए ज्यादा नहीं बगा सकते तो जैसा कि आप देख सकते हैं कार सिक्स्टी पे भी काफी असानी से पहुच गई है बिल्कुल नया इंजा नया कार का आठेजा चला है सिर्फ तो ओवियसली पहुच नहीं है कार जल्दी से और सी एंजी है नीस के अंदर बिल्कुल भी ब्रेकिंग की बात करें तो ब्रेकिंग ठीक ठाक है कार की इतनी अच्छी नहीं कह सकते हैं कि अच्छी अच्छी तो गई निच्छी तो गईस ठैक्यू फूचिंग माई वीडियो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले और कमेंट करके ज़रूर बताएगा हमें वीडियो आपको कैसे लगी